हालो एव्रिवान रादे रादे जैसे किष्णा जैम आता दी कैसे हो मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे मस्थ होंगे एश्टी मिस्ट्रा पुख्राम लॉक्स में आपका धेर सारा तैदिल से वैलकम मैं फ्रेंट्स मॉर्निंग से ही हमारा व्लॉग स्टार्ट हो गया तो यह दो जून तक रहने वाले हैं तो दो जून तक बस ऐसा ही वीसल घर्मि होने वाली है तो ऐसी घर्म में तो ना तो खाने की इच्छा करते है रोटी खाने का तो एक परसंट दिल नहीं करता है लगता है यार कुछ जोड़ा हलका-फुलका वाला नासता मिल जाए बस इस दो बिल्कुल आफ़त है तो यहां पे फेंटे में जड़ी हो सके जितना हो सके हैं पानी पीते रहो खाना कम ही खाओ भई ठीक है थीजिए सेद के लिए और पानी ज़्यादा पीओ तो पानी की कमी भी नहीं होगी और पानी फाइदा भी करता है तो यहां पे मैं लईया कर रही हूं और मुझे फेंट लगया अच्छी भी लगती है और किचिन में तो इस टाइम ऐसा लगता है कि कितना जल्दी हो सके मनलब खाना जल्दी खाना बनाना तो भीया इतना अब वो लगता है कि दो गंटे किचन में खड़े होना आफत बिलकुल आफत है तो यहां पर इसी तरीके से मनलब मैं फ्राई कर लेती हूं सबी लोग जानते हैं फ्राई करना और कोई न्यू रैस्पी तुमें शेयर नहीं कर देंगा बस बना रही थी तो आपके साथ थोड़ा सा दिखा दिया है आज मिले थोड़ा सा बाहर भी जाना है और लगता है धूप नहीं आ जाना भी हमारा तो कहां जाएंगे अभी आपके साथ हम सेयर करेंगे तो प्लीज छोटी से करती हूं हमारे ब्लॉग में एंड तक जरूर बनी रहना ठीक है जो भाई बेन हमारे न्यू आते हो तो जो आइन भी करना हमें तो यहां पे हमारी जो लईया थी वह मैंने अवाज सेकाए कर लो तो अब जैसे बड़े दिन होते हैं तो प्ली टायम बेटे हो तो आपना घ्र watches भाउ दूपächं पर पढ़ते रहो खाते रहो और वह फोन देखते रहो खाते रहो तो कर दारत है जल्दी तो यहां पे शिर्ड में रही है चाय हमारी खुए तो इस टाम कि या यहां पोओं दो है घो आए हों कि कोई चाह पीकर पूंए रस नए पैसा में च्यूनिक यूज लेकि पर पीने शोड़ करते हैं दो तो निबू रखते हैं कि निबू पानी पिलो मैंगो से बना लो बस ऐसा ही मतलब ठंडी-ठंडी चीजे यूज कर देहें फिर दही जमा के रखते हैं दही हमारा कभी ख़तम नहीं हो सकता है करुड़ा करुड़ा का यही चीजें फाइदा करती गणता है 안ह 가장 पायदे मंद होत यहां पे कदू बना रहे हूँ छोटा सा कदू था तो हमारे लिए happy के लिए हमें दोनों लोगों को बहुत अच्छा लगता है तो हमारा happy और हमारे लिए our happy के लिए पता नहीं क्या बोल ले हूँ तो please ignore कर ना आप काफी time बाद अगर आप वाइस ओबर करते हो ना तो पता नहीं सटर पटर गटर क्या बोलने लगते हो कुछ पते ही जलता है तो यहां पर फ्रेंट्स दो मैंने कड़ा ही रखी है क्योंकि कद्दू की सब्जी हमारे पती दियो नहीं खाएंगे पापा नहीं खाएंगे तो उनके लिए अलग सब यह बना लो बस फटा फट से गर्मी में इच्छा ही करती है कि ज्यादा कुछ बनाओ किचिन में खड़ा होना बहुत मुस्किल होता है मैं आपको क्या बताओं जो काम करता है वो खुद समझ सकता है इसके बाद मैं हो गई हूँ बिलकुल तयार जाने के लिए यहां पे पहले मैं फोड रही हूँ अपनी गूलक जो फेंस मैंने इस टाइम मलब बुकिंग की थी साधियों की जैसे बुकिंग होई थी तो कुछ पैसे मैंने बच्चत किये थी अपने तो मैं गूलक रखती तब उस टाइम सब कुछ मिलता है तो गोलक भी मिलती है तो तभी मैं मगवाँगी वहां से क्योंकि मुझे फेंड गोलक रखी रहनी चाहिए एक फूट नी चाहिए तो हमारी यह बहर गई थी बिलकुल तो जगह नहीं थी इसमें पैसे डालने की क्योंकि छोटी फ्रेंड तो मैंने इसमें पांच सेर और डाल दिये और जो और पैसे थे वो मैं अलग रखती थी तो क्योंकि मेरे पैसों की कुछी वो जरूरत नहीं होती है मेरे पैसे सिर्फ मेरे लिए ही होते हैं फ्रेंड से मैं आपको रियल बताओ ना मेरे पती दिव लेते हैं ना कोई देता ह है वो तो यहां पर मैं इस तरीके से अपनी बचत करती हूं कि मलब आंगे कुछ काम आए ठीक है तो मेरा मन था कि काफी टाइम से मैंने एक मंगा सूत्र का पैंडल बनवाया था काफी मलब बड़ा था आप लोग देख सकते हो कि मैं पहने वी हूँ मलब जो मंगा सूत्र का है वो मैं पहने हूँ जो उसका पैंडल दिख रहा है और जो इसकी फ्रेंट्स मंगा सूत्र की डोरी है वो मुझे सोने की वो मैं नहीं बनवा पाई थी उस टाइम ये मंगा सूत्र मैंने 65,000 का पैंडल जो था 65,000 का बनवाया था क्योंकि फ्रेंट् तो मुझे जो डोरी है वो बिल्कुल सोनी के लिए नी थी तो काफी ज्यादा महंगा पड़ रहा था उस टाइम तो मैंने सुचा चलो अभी पैंडल ले लेते हैं और बाद में हम इसकी डोरी जरूर बनवा लेंगे तो बस पैंडल बनवा लिया है अब हम इसकी इसका नंबर आ गया है डोरी बनवाने का तो सोना भी है थोड़ा सा पहले से मलब कुछ 802 के आसपास था अब इस टाइम हो गया है 73 तो मैंने डाल दिया है बढ़ने के लिए अभी मैं दिखाओंगी मैंने किस तरीके से वह पसंद की है आप लोग सोचेंगे कि सामने से देखो फोड रह पहुत है तो मैं साड़ी लूँगी कि यह साड़ी ले लो कपड़े का कुछ नहीं होता है कपड़े लेना भी जरूरी है लेकिन सबसे ज़्यादा जरूरी होता है मुझे लगता है कुछ बनवा लो यह आंगे चलके काम भी आती है चीजें और दिन पर दिन महंगाई कैसी क्या कि इसकी बातर पहुंच गई थी मैं सुनार की सॉप पर तो यहां पर भी आ ने दिखाई है हमें बुक तो उसमें दिखा रहे हैं यह मंगल सूत्र की जो डोरी है तो इसमें मुझे समझ में नहीं आ रही थी मैं मनलब मनगल सूत्र है मेरा हो मैं उसको लेकि गई कि उसमें में पैंडल है जो हमारा देखेंगे लगाके तो मुझे भहिया से मैं बोल ले थी भहिया मुझे मुझे मलब दिखा दूआ बनी बनाई जो रखी हूं आपके इस पास वही दिखाओ मुझे बुक से बिलकुल समझ में नहीं आ रहा था और डिजायने भी कुछ मुझ ये लगता है कौँ सी ले लें ये ले लें और फ्रेंस लगता है एक बार अच्छी चीज मिल जाने जानी चाहीं क्योंकि इतना महंगा सोना हो गया है कि सुन के दिमाग खराब होता है वैसे मैं दो तीजे बनवाने गई थी मैं आपको रियल बताऊं एक मैं जोदा मूठी लेने गई थी और लेकिन फिर इतनी महंगी इतना महंगा सुनके फिर मैंने सुचा चलो अभी नहीं तो अगली साल तक बनवाएंगे अभी तो मैं इस तरीके से मंगा सूत की डोरी अभी निकल रहा था तो अभी आपको हम पहन के दिखाएंगे और जो फ्रेंड इसकी रेंज थी मैं आपको क्या बताऊं मैंने सोचा था कि मलब 30-40,000 तक हो सकेगा कि बन जाएगी लेकिन जब मैंने इसकी रेंज पूछी पूरी ये थी 70,000 की जो मलब पूरी ये डोरी है वो फ् यह है कि इतने अच्छे वो भाईया हैं कि मैंने आदे पैसे अभी दिये हैं आदे पैसे में बाद में दूँगी क्योंकि हमारा यहां चलता रहता है तो आप बताना हमारा जो पैंडल है वो इसमें कैसा लग रहा है बस पैंडल मैंने पहले बन वा लिया था और डोरी मैं आप बन वा रही हूं क्योंकि एक साथ इतना नहीं हो पाता कि अब अगर बन वाते तो पूरा डेड़ लाग से उपर पड़ता जाके तो इतनी मलब नहीं हो पाता है तो धीरे धीरे हर चीज होती है तो प्रेंस कैसा लगा हाज को ब्लॉक मैं यहीं पर एंड करती हूं मिलत नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए रादे रादे